ने कांग्रेस पार्टी और चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा में विश्वास व्यक्त करके तीनों की तीन सीट कांग्रेस पार्टी को जिताने का काम किया, चाहे वो सोनीपत हो, चाहे वो हिसार हो, चाहे वो सरसा हो, तीनों सीट जितवाने में जींद जिले का हाथ है और जींद जिले को आगे बढ़ाने में चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा का हाथ। हम चुनाव लड़ रहे थे साथियों, बड़ी तरह तरह की अफवाहें आई, लेकिन आप लोगों को याद होगा जींद के अंदर चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा का शाम के टाइम एक जन मिलन कार्यक्रम था। जन मिलन कार्यक्रम में जब मैंने शहर के लोगों को देखा और हमने देखा कि जब शहर के नर और नारी जिस तरीके से इनका स्वागत करने के लिए आए हैं, तो मैं समझता हूं कि आने वाले समय के लोकसभा का चुनाव पहले था, स्वाभाविक था, सारी सीटें दी। एक चर्चा रहती है पिछले दिनों, बोला जी पहले तो जींद जिला बहुत आपके साथ था, साथ आज भी है और कल भी था। अगर साथ को खराब करने का काम किया, वो हम सब में से एक लोग थे जो एक योजनाबद्ध तरीके से किसी से भ्रमित होकर के या किसी लोभ लालच और स्वार्थ के वशीभूत इस तरह का प्रचार करते रहे कि वे के ग्राम तो बहुत मेहनत करते हैं, हुड्डा साहब नहीं करता। अगर हुड्डा साहब आप मेहनत ना करते, ना तो जयप्रकाश जीतता, ना ब्रह्मचारी जी जीतता और ना सरसा जीतते। मुझे याद है जनवरी के महीने में दीपेंद्र सिंह हुड्डा के अध्यक्षता में हमने एक रैली की थी। उससे पहले कांग्रेस पार्टी वहां सही मायने में बहुत कमजोर थी। गांव-गांव में हम लोग गए, लोगों ने कहा कि जयप्रकाश यहां कांग्रेस का एक स्थायित्व लीडर चाहिए हमें और हम वोट देने के लिए तैयार हैं, क्योंकि परिवार विशेष के लोगों की गलत आदतों की वजह से हम परेशान हैं। तब हमने कहा कि दीपेंद्र सिंह हुड्डा से बढ़िया लीडर तुम्हें कोई मिल नहीं सकता। और उसी का एक नतीजा है कि सरसा में इतना भारी प्रचंड बहुमत मिला। तो मैं आपसे ये बात इसलिए कहना चाहता हूं, हमारे अध्यक्ष जी कह रहे थे, बात तो ठीक थी, बोला खुश ना हो। अध्यक्ष जी जिला ऐसा है, खुश होता होता पांच पांच नहीं देगा, ये पड़ोसियों का भी सहारा लावेगा, लावेगा ना। उन्नीस सौ पचानवे से पहले, पहले हरियाणा विकास पार्टी को कोई पूछता नहीं था।
हरियाणा विकास पार्टी में जिस दिन जयप्रकाश, जगन्नाथ हम लोग शामिल हुए, जींद की धरती से ही हवा मिली और हरियाणा जींद के लोगों ने हरियाणा विकास पार्टी सरकार में लाने का काम किया। आज मैं आपसे एक निवेदन करने आया हूं। चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने मुख्यमंत्री रहते हुए जितने विकास कार्य करवाए हैं, हरियाणा प्रदेश में सरकारी यूनिवर्सिटी बनाई तो चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने बनाई, और उस सरकारी यूनिवर्सिटी को रोकने का प्रयास किसने किया वो मैं आपको बताऊंगा नहीं। विरोध किया, पत्थर लगाने आए हुड्डा साहब, जींद के नेताओं ने कहा कि हम नहीं आएंगे। हाँ सॉरी, सोनीपत रोहतक रे, सोनीपत जींद रेलवे लाइन को चलवाने का काम, बनाने का काम किस व्यक्ति ने किया भाई? हुड्डा साहब ने। एक्सप्रेस हाईवे बनाने का काम किन्होंने किया? कुछ भाई हमसे नाराज हो गए। जब बाईपास की बात आती थी, मैं दो मिनट लूंगा हुड्डा साहब ये बात बताऊंगा। बाईपास की बात आती थी, दूसरी पार्टियों में इनकी जड़ें थी, पानी वहां से डलता था और सत्यानाश जींद जिले का इन लोगों ने किया। ये जो बाईपास की चर्चा थी, मैं एमपी था, चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने बाईपास की जमीन एक्वायर करने के लिए पहली बार जिला परिषद की ग्रांट से साढ़े आठ करोड़ रुपए दिलवाने का काम किया था, लेकिन मंत्री हुड्डा साहब ने बना दिए। फाइल जावर उल्टी आ जाए, फाइल जावर उल्टी आ जाए। मैंने एक दिन कहा हुड्डा साहब यो सीधा काम आप देख लो, ये आपके खिलाफ षड्यंत्र रचा जा रहा है। जींद इलाके की सरजमी पर पैदा हुए जिनको हुड्डा साहब ने ताकत दी, उन्हीं लोगों ने इनके साथ योजनाबद्ध तरीके से पड़ोसियों से बात करके कमजोर करने का काम किया। आज उनसे पीछा छूट गया। इनके हुड्डा साहब सारी सीट आपकी आएंगी, किसी और की नहीं आएगी। ये लोग आपके ऊपर विश्वास करते हैं। और भाई एक बात ध्यान कर लियो, मन्ने तो टिकट मिलनी नहीं थी और बात ब्रह्मचारी जी की भी नहीं बननी थी, मारी तो होगी थी छुट्टी, बड़ा बड़ा सामा आ गया। लेकिन एक बात जरूर थी, मैं धन्यवाद करता हूं हमारी कांग्रेस पार्टी के हाईकमांड का, सोनिया जी, राहुल जी, प्रियंका जी और खड़गे साहब का, जिन्होंने uday bhan जी, चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा और दीपेंद्र सिंह की एक आवाज को सुना और हुड्डा साहब की रिकमेंडेशन को मानना कि जी मेरिट पे टिकट दो। जब मेरिट का नाम आया तो फिर हमने सोचा मैं महाराज जुगाड़ बनेगा। स्वामी जी बोले मैं तो हरिद्वार जाऊं, मैं के करेगा हरिद्वार उल्टा है जी बात बढ़ने वाली से। आज जयप्रकाश को टिकट, आज ब्रह्मचारी जी को टिकट, और सबसे बढ़िया टिकट थी राव दान सिंह को। राव दान सिंह ना होते, थोड़ी सी गलती हुड्डा साहब कर देते तो बीजेपी पांच लाख से जीतती। पांच लाख से चालीस हजार पर लाने का काम चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने। राज बब्बर जी को टिकट नहीं मिलती। एक पहली बार आजाद हरियाणा बनने के बाद बैकवर्ड क्लासेस के ए वर्ग को किसी व्यक्ति ने टिकट दिया है तो उसका नाम चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा है। एक दिन uday bhan जी कहने लगे कि जयप्रकाश जी हुड्डा साहब तो बहुत लड़ रहे हैं, मां गला गला आप भी जाफी पर लेकर दोनों है पासे काम चल पड़ेगा, और फिर रेडर बहुत अच्छा हमारा पे दीपेंद्र चल गया कि नहीं भाई। अब इस तरह का दुष्प्रचार क्यों किया जा रहा है कुछ लोगों के माध्यम से कि वो हुंदा जो इतने ते जीत जाए। अरे भाई जे वो हुंदा पाछे में थे नहीं, बयानी में तो पाछे थे, हार के क्यों आए पांच पांच लाख से। और मैं एक बात कहना चाहता हूं, उचाना विधानसभा क्षेत्र इस इलाके का पड़ता है, अपने जींद जिला का, और मुझे तो सारी ताकत जींद ने दी है भाई। 89 में भी न्यू कहा करते हैं जो ही तो <laughs> दूसरी पार्टी में था, मैं ठीक हो रहा हूं, बटे नहीं बोले मारा मुकाबला ऐसा है जिसा रेल का इंजन रिक्शा का, मैंने रिक्शा क्या करते। और मैंने यह बात कही थी, मैं जींद की धरती है, घमंडियों का घमंड तोड़ने का काम हमेशा ही जींद की जनता ने किया, और जींद की जनता ने घमंडियों को हरा जयप्रकाश को जिताया। और 35 वर्ष के बाद बलराम गल्ले राड़मा 35 साल के बाद फिर चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा के आह्वान पर जयप्रकाश को उचाना की जनता ने इतना भारी प्रचंड बहुमत से जिताया, सब ताकतों के विरोध के बाद भी। मैं तो एक ही बात कहूंगा भाई, रणजीत सिंह का एक भाषण सुन लियो, जो उस भाषण में सच्चाई लग गए तो फिर चोर पकड़ लियो कौन है जींद का। तो भाई मेरे तो सोचा सोचा ऊंग आंग लागी थी, बेचारा बूढ़ा हो रहा था 80 साल का। तो मैं तो आपसे एक ही बात कहना चाहूंगा और हुड्डा साहब से निवेदन करूंगा, अंत में uday bhan जी से निवेदन करूंगा कि जी जैसे आपने लोकसभा की टिकटें बांटी हैं, ऐसे ही जींद जिले की बांट दियो। मेरिट भैया चाहो भाई, हाथ खड़े करो सारे भाई, अरे मीडिया वाले फोटो खींचो, सब जनता मेरिट पे चाहती है, ठीक है? मेरिट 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 पे होगी। अब हम निवेदन करूंगा हुड्डा साहब से, uday bhan जी से, देख लो देख जी आपने हमारी रिपोर्ट हाईकमांड को देनी है जी। अरे सारी सारी आहो, तो मैं आपका बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं। आप लोगों का, हुड्डा साहब का जो प्यार प्रेम था, है और रहेगा, इसका यूं दिखा दो। हरियाणा में सबसे ज्यादा मार्जिन से भी जींद के लोगों ने हुड्डा साहब का जो झंडा लेकर के आए उसको जिता देना, मौज हो जाएगी यारो। राम राम।
बहुत बहुत धन्यवाद भाई।